जय हिंद, मैं हूं करण दानवीर और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel DANVIR SINGH। आज पाकिस्तान में एक दुखद घटना हुई। पाकिस्तान में क्रिश्चियंस के चार चर्चेस को आग लगा दी गई और काफ़ी सारे लोगों की प्रॉपर्टीज़ बर्बाद कर दी, घर जला दिए और मेरे ख्याल से कुछ लोग जाँ बहक भी हुए हैं वहाँ पर। डिटेल्स मेरे को नहीं मालूम, जो ट्विटर पे देखने को, पढ़ने को, सुनने को मिल रहा है उसके बेसिस पर मैं ये आर्ग्यूमेंट आपके सामने रख रहा हूँ। लेकिन क्या यह पाकिस्तान में पहली बार हुआ है? जवाब है नहीं। ये आप शियास के ख़िलाफ़ देखते हैं और अहमदियों के ख़िलाफ़ तो आए दिन इस तरीके की घटनाएं और हरकतें होती हैं। हिंदुओं की और सिखों की बच्चियों को उठा के अगवा करके उनको जबरन मुसलमान बना के और आधी उम्र के लोगों के साथ शादी कर दी जाती है। और ये उस मुल्क में है जो इस्लाम के नाम पर बना, इस्लाम का रखवाला और अपने आप को बहुत ज़बरदस्त मुसलमान कहने वाले लोगों के ये मुल्क में इस तरीके की ये घटनाएं हो रही हैं। अब इसको एनालाइज करते हैं कि ऐसा आ, क्यों हो रहा है। देखिए, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, ये 1971 से पहले पाकिस्तान में इस तरीके की घटनाएं नहीं होती थी। And Pakistan was relatively a very peaceful place. लेकिन इकहत्तर की जंग के बाद और इनफैक्ट बांग्लादेश की घटनाओं के बाद uh, पंजाबी मुसलमान थोड़ा बौखला गया, डर गया, घबरा गया। उसको लगा कि अल्लाह के नाम पे बनाई गई ये पाक सरजमीन, जिसको हम लोग नापाक कहते हैं, ये कभी भी छिन सकती है। बहुत ज़बरदस्त पैरानोया हो गया उसको। जाहिर सी बात है, जिस मुल्क के एक लाख से के करीब फ़ौजी युद्ध बंधक बने हों, प्रिजनर्स ऑफ वॉर बने हों, और वो भी पंजाब से, अक्सरियत जिनकी पंजाब से हो। और पंजाब को मैं एम्फेसाइज इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि दरअसल ये पाकिस्तान और पाकिस्तान की कहानी ये या तो यूपी के मुसलमानों की देन है या पाकिस्तानी पंजाबियों की देन है। इनफैक्ट यूपी के मुसलमानों की देन है और पंजाबी पाकिस्तानियों को ये जो गिफ्ट मिला है अब वो उसको बहुत दिल के करीब रखते हैं। और वो बात और है कि पूरी तरह ये लूट रहे हैं पाकिस्तान को। पाकिस्तान की जो घटनाएं हम देखते हैं उससे बिल्कुल साफ क्लियर हो जाता है कि इनको मुल्क वुल्क से कोई मतलब नहीं है, इनको लूट से मतलब है। लेकिन इन्होंने, जैसा मैं कह रहा था, इकहत्तर की जंग के बाद में इनको पैरानोया हो गया, इनको डर लग गया। और डर किसका लगा? डर भारत का लगा। तो इन्होंने दो चीज़ें ईजाद करी। सबसे पहला तो इन्होंने थ्योरी बनाई स्ट्रेटेजिक डेप्थ की। उस स्ट्रेटेजिक डेप्थ के अंदर इन्होंने अफ़गानिस्तान को अपना बैकयार्ड माना कि अगर हिंदुस्तान हम पे हमला करेगा और क्योंकि हम इकहत्तर की जंग, पैंसठ की जंग और फोर्टी एट की जंग हार चुके हैं, तो अगली जंग भी हम हार जाएँगे, तो हमें भागना पड़ेगा। और जब भागना पड़ेगा तो हम अपनी लड़ाई अफ़गानिस्तान की सरजमी से करेंगे। तो ये था स्ट्रेटेजिक डेप्थ का मतलब। और इसके चलते उन्होंने अफ़गानिस्तान को कभी अपने पैरों पर खड़े होने नहीं दिया, अफ़गानिस्तान में कभी शांति होने नहीं दी। और आज की तारीख में जो तालिबान अफ़गानिस्तान पर राज करते हैं, दरअसल ये पाकिस्तानी फ़ौज और आईएसआई की ही क्रिएशन है ये तालिबान। ये लोकल कल्चर और थॉट से बिल्कुल परे हैं, लेकिन क्योंकि इतनी ज़्यादा इस्लामाइज सोसाइटी है कि वो इनको टॉलरेट कर रही है, एक्सेप्ट कर रही है और वेल इनको भी चैलेंज आईएसआई के पी आईएसआई खुरासान प्रोविंस इनको चैलेंज कर रही है, बट वो एक दूसरा टॉपिक है, दूसरा डिस्कशन है, वहाँ पर हम नहीं जाएँगे। अब जैसा मैंने बोला कि एक तो अफ़गानिस्तान वाला खेल कर दिया उन्होंने, दूसरा इन्होंने अपनी पंजाबी सोसाइटी को रेडिकलाइज कर दिया, इतना हद तक रेडिकलाइज कर दिया। उसका लॉजिक है, उसका लॉजिक ये है कि अगर रेडिकलाइज सोसाइटी हो जाएगी और हथियारों की वहाँ पे कोई कमी नहीं है, अफ़गान वॉर के चलते अफ़गानिस्तान का पोरस बॉर्डर के होते वहाँ पर ए के फोर्टी सेवन शायद हर घर में है। और जैसा मैंने कहा कि मिलिटराइज सोसाइटी है, रेडिकलाइज सोसाइटी है, हथियारों की कोई कमी नहीं है। ये बेसिकली अगर मान लो इंडियन आर्मी वहाँ पर कब्जा करने जाती है, फौजें पाकिस्तान की भागती हैं, तो जो जो काउंटर एक्शन जो होगा वो आवाम की तरफ से होगा और इस रेडिकलाइज सोसाइटी की तरफ से होगा, जो कि गुरिल्ला वॉरफेयर करेंगे और इंडियन फोर्सेस को हैरेस करेंगे। तो ये आइडिया है। इसीलिए आप देखेंगे कि कभी भी इन ऐसे अनासर इनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं होती है, इनको बढ़ावा दिया जाता है, पाकिस्तानी टेलीविज़न में इस इसको उकसाया जाता है। अब कई लोग मेरे इस वीडियो को देखकर बोलेंगे कि अरे भाई तुम्हारे हिंदुस्तान में भी तो ये सब होता है, नूह के अंदर क्या हुआ? तो नूह के अंदर मैं आपको बता दूं जो भी हुआ वो बड़ा दुखद हुआ। और आज एक कोई बदमाश जो कि जिसने दंगे भड़काने में बहुत बड़ा योगदान दिया, कोई बजरंगी करके है, उसको दौड़ा दौड़ा के पकड़ा गया। पुलिस ने अच्छी तरह उसको पकड़ लिया है। अब उसकी सिकाई और धुनाई होगी और अपने आप सारा गुस्सा और गर्मी निकल जाएगी। बहरहाल, लेकिन आप पाकिस्तान में ऐसा नहीं देखेंगे। पाकिस्तान में पीछे एक श्रीलंकाई मैनेजर को मार दिया गया था, अगर आपको याद हो। उसका सिर्फ ये कहना था कि आप जो है नमाज में टाइम ज़ाया करते हैं, आप जाएं और काम पे जल्दी लौटें, उसका ये तर्क था। और ये वहाँ के लोग इसको पसंद नहीं करते, क्योंकि भाई कोई अल्लाह के इबादत में बीच में आए तो फिर वो काबिल बर्दाश्त नहीं है। और कुछ कहते हैं न्यूज़पेपर कटिंग किसी ने दीवार पर चिपका दी थी और उसकी फैक्ट्री के अंदर इंस्पेक्शन होना था, उसने वो जो न्यूज़पेपर कटिंग थी उसको फाड़ दिया, उसको ब्लेस्फेमस माना गया और उसको गुस्ताखी मानी गई और उसकी सज़ा उसको दी गई कि उसको जान से मार दिया गया और जला के मार दिया गया। तो इस टाइप का पाकिस्तान के अंदर एक जुनून और जज्बा है जिसको पाकिस्तान की फ़ौज ने बहुत खूबसूरती से उसको पाला है, क्योंकि उसको ये लगता है कि ये थर्ड फ्रंट होगा अगर भारत हमला करता है तो ये ये जो गुरिल्ला फोर्सेस हैं, जो जो ये लोग बनाएंगे, जो पैरामिलिट्री बनाएंगे, वो उनके काफ़ी काम आने वाली है। तो ये उसके पीछे थॉट है। और कभी भी आप नहीं देखेंगे कि इनको काबू किया जाए, काबू किया जाएगा। ब्लेस्फेमी लॉ जिस तरीके से पाकिस्तान में दुरुपयोग होता है, सलमान तासीर एक, मेरे ख्याल से सलमान तासीर ही थे जो पंजाब का गवर्नर था, उसने उसके खिलाफ कोई बात करी तो उसी के बॉडीगार्ड ने उसको उसका कत्ल कर दिया। और जो लॉयर कम्युनिटी थी उन्होंने उस मर्डरर को उसके ऊपर फूल बरसाए और वो सब कार्रवाई हुई और उसको आ, आ, क्या कहते हैं, शहीद का दर्जा दे दिया। शायद वो मारा गया था या पता नहीं उसके बाद में कुछ जो भी कुछ हुआ था, तो वो शहीद हो गया। और अभी भी कहते हैं कि उसकी जो मज़ार है और वहाँ पे बहुत लोग शुक्रिया अदा करने आते हैं कि अल्लाह के ड्यूटी में इन्होंने इतना बड़ा काम किया। अब मेरे ख्याल से सीरिया, सूडान और आपका अफ़गानिस्तान इन एनी केस और पाकिस्तान, यही यहीं पे जहालत आप को देखने को मिल रही है। और मेरा ये मानना है कि इन्होंने जितनी खिदमत इस्लाम की करी है शायद और किसी नेशनैलिटी ने नहीं करी।
कोई कितना भी कहता रहे कि Islam is a religion of peace, Pakistan इस आइडिया को डिफाई करता है और एक काउंटर लॉजिक पेश करता है कि Islam is not a religion of peace. ये पाकिस्तानी हरकतें जो हैं ये इस चीज़ को क्लियर कर देती हैं। अब इसका नुकसान फ़ायदा क्या होगा? देखिए, सबसे बड़ा नुकसान ये हो रहा है कि भारत के अंदर भी रेडिकलाइजेशन हो रहा है। और अगर आप इसकी टाइमलाइन देखें, इसको समझें, तो जैसे जैसे पाकिस्तान के अंदर रेडिकलाइजेशन बढ़ा और हिंदुस्तान के अंदर पाकिस्तानियों ने टेररिस्ट घटनाएं करी, यहाँ के लोग भी धीरे धीरे कट्टर होते चले गए और अब एक मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक ओपिनियन रखते हैं और वो ओपिनियन रातों रात नहीं बना। वो हाफिज़ सईद जैसे मौलवियों के जो तकरीरें होती थी उनको सुन के बना। लखवी की हरकत मुंबई हमलों में और उसकी जो तकरीरें हैं, उसकी जो बातचीत है, उसको सुनकर बना। इसी तरह पाकिस्तान के कई मौलवी जो कि पाकिस्तान टेलीविज़न पर आकर और पाकिस्तानी जो प्राइवेट चैनल्स हैं उस पर आकर और इस तरीके की बातें करते हैं। इंटरनेट का ज़माना है, क्लिप्स आती हैं, लोग देखते हैं, तो धीरे धीरे उनके अंदर भी कट्टरता बढ़ती जाती है। और ये जो आप जो देख रहे हैं इंडिया के अंदर जो रिएक्शन होता है वो इसी वजह से होता है। दरअसल जो भाषा हम बोलते हैं उर्दू हिंदी, वही भाषा पाकिस्तान में बोली जाती है, पंजाबी भी बोली जाती है, सिंधी जो है वो भी राजस्थानी से काफ़ी मिलती जुलती है। और ऑल सेड एंड डन जो भी डायलेक्ट पाकिस्तान में बोला जाता है वो basically they are all Indic languages और वो सब एक दूसरे की भाषा हम समझ लेते हैं, चाहे वो कहीं की भी भाषा हो। तो इस तरीके के लोग ज़रूर मौजूद हैं जो समझ लेते हैं। और इंटरनेट से जब ये क्लिप्स आते हैं तो लोग समझते हैं। अब कोई अरबी मौलवी कुछ बोले तो वो हम लोगों को समझ नहीं आता, उससे हम कनेक्ट नहीं होते। अगर फ़ारसी कोई मौलवी किसी तरीके की कुछ इमाम कोई इस तरीके की बात करे तो वो हम लोगों को समझ नहीं आती और उससे हम लोग कनेक्ट नहीं करते। लेकिन पाकिस्तान के अंदर कोई इस तरीके की बात करता है तो बड़ी जल्दी कनेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि देखने में, बोलने में, सुनने में सब हम एक ही हैं। इनफैक्ट ये हम सारे के सारे इंडियंस ही थे और वो तो इस्लाम का तड़का लग गया और जिन्ना की मेहरबानी, अंग्रेज़ों की करतूत कि ये पाकिस्तान बन गया। और इनफैक्ट कई इंडियंस तो ये कहते हैं कि शुक्र मनाओ, जिन्ना का शुक्रिया अदा करो कि उन्होंने पाकिस्तान खड़ा कर दिया, नहीं तो कितना मुश्किल हो जाता। और मेरे ख्याल से कई बारी जब इन लोगों को मैं देखता हूँ तो मैं अल्लाह को दुआ देता हूँ कि अल्लाह अगर तुम ना मदद करते तो हमारा क्या होता। समझ गए आप मैं क्या कह रहा हूँ। तो बहरहाल तो ये है और पाकिस्तान मिलिट्री की सोच मैंने बता दी और इंडिया के अंदर जो रेडिकलाइजेशन है मेजॉरिटी कम्युनिटी का, उसके पीछे क्या कारण है जो सबकॉन्शियसली वो चलता है, वो पाकिस्तानी जो नैरेटिव है उसको लेकर चलता है। क्योंकि देखिए इंडिया के अंदर जो मुस्लिम है all said and done minority majority का फ़र्क तो बिल्कुल पड़ता ही है। और तो वो इस तरीके से मुखर कोई बात कर नहीं सकते कि यहाँ पे इट इज़ नॉट पॉसिबल. लेकिन हमारी ज़ुबान बोलने वाले, हमारे जैसे ही देखने करने वाले लोग अगर वो बात ऐसे ही बोलते हैं उस तरफ से, तो वो हमको एक वो ऐसी इस तरीके की एक बात लगती है जो कि कॉमन टू ऑल है। और हम लोग भी फिर इंडियन मुस्लिम्स को उसी दायरे और कैटेगरी में रख के देखने पर मजबूर हो जाते हैं। When I से हम लोग, इट इज़ द मेजॉरिटी, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ। अब अब मैं आगे यहाँ पर ये बोलना चाहूँगा कि इन लोगों को बाकी हिंदुस्तानियों ने तो इतने नज़दीक से नहीं देखा होगा जितने हम लोगों ने देखा है, यानी कि फ़ौजियों ने देखा है। और जितने भी फ़ौजी जिन्होंने यूनाइटेड नेशंस में नौकरी करी है और जिन्होंने पाकिस्तानी फ़ौजियों के साथ नौकरी करी है, वो इस बात की तस्दीक करेंगे, इस बात को एक्नॉलेज करेंगे कि पाकिस्तानी फ़ौज के जो फ़ौजी हैं, ऑफिसर क्लास, 90 परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट वो शराब पीने के बहुत शौकीन हैं। और हम लोगों के मैसेज में आकर और वो खूब इंजॉय करते हैं। तो ये इनके डबल स्टैंडर्ड हैं। वैसे आप कुरान की आयतें पढ़ के और इस्लाम की दुहाई देते हैं और पता नहीं क्या क्या बातें करते हैं अदरवाइज़, लेकिन जो आपका जो दूसरा जो कैरेक्टर है, जो रियल कैरेक्टर, जो रियल एक आप नॉर्मल ह्यूमन बीइंग जो है, उसमें आपको वो सब अच्छा लगता है। आप शराब भी दबा के पीते हैं, हलाल और हराम भी भूल जाते हैं और सब कुछ भूल जाते हैं, वहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाता है। लेकिन जैसे ही आप अपने डोमेन में आते हैं तभी आपको एक अलग किस्म का एक जुनून और नशा हो जाता है, वहाँ पर आप पहचाने नहीं जा सकते। और ये हम लोगों ने बहुत नज़दीक से इन लोगों को देखा है। बहुत ही डूबियस और डुअल कैरेक्टर वाले लोग हैं ये, और बहुत अफसोस होता है ये देखकर। अब जो वहाँ पर हुआ Faisalabad में, जो हमने ये चार चर्चों को देखा किस तरीके से वैंडलाइज किया है, इस्लाम के रखवालों ने। अब इनसे कोई पूछे कि इनकी इस बेहूदगी और इस हरकत का अगर काउंटर रिएक्शन इस तरफ हो जाए तो उनको कैसा लगेगा? क्या उनको अच्छा लगेगा? क्या जो मासूम यहाँ पर पिसेगा उसको कैसे ये लोग देखेंगे, कैसे जस्टिफाई करेंगे? खैर बहरहाल तो ये एक मेरा आइडिया और थॉट है कि क्यों पाकिस्तानी सोसाइटी रेडिकलाइज्ड है और उसको बनाने और रखने में क्या स्ट्रेटेजिक सोच है पाकिस्तानी फ़ौज की, और ये सोच क्यों बनी और किस जंग के बाद से ये इस तरीके की सोच ये लोग रखते हैं। I don't know, आप इस बात से सहमत हो सकते हैं, सहमत नहीं भी हो सकते हैं, ये तो एक डिबेटेबल पॉइंट है। लेकिन ये जो मेरा आर्ग्यूमेंट है, अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको ज़रा लाइक कर दें और अपने यारों मित्रों में शेयर कर दें, बहुत बहुत मेहरबानी होगी। और आप मेरे चैनल को अगर देख रहे हैं तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। इतने ज़्यादा मैं वीडियो तो नहीं डालता हूँ, लेकिन जब भी मेरे को लगता है कि इम्पॉर्टेंट बर्निंग टॉपिक है कोई, तो मैं ज़रूर प्रयास करता हूँ और आगे उम्मीद करूँगा कि मैं थोड़ा रेगुलर हो जाऊँ अपने वीडियोस में। तो बहरहाल इसी के साथ मैं इस वीडियो को विराम देता हूँ। फिर मुलाकात करेंगे, तब तक दीजिए मुझे इजाज़त। जय हिंद।